नमस्कार मैं हो देवांसू आप देख रहे हैं न्यूस फोरनेशन टोकियो पारा ओलंपिक 2021 में भारत ने कुल 10 पदक जीते हैं जिसमें की सबसे बड़ी बात बिहार के लिए गौरब की बात है कि बिहार के मुझपरपूर के सरत कुमार ने ब्रॉंज मेडल जीता है और इसक सरकार खेल को लेकर बिल्कुल ही सजग नहीं है यहां पर कोई भी स्ट्रक्शर नहीं है लेकिन वो सरत कुमार को बढ़ाई देते हैं आगया वीडियो में देखिए तेस भी आदब पारा ओलंपिक में मेडल जीतने पर सरत कुमार को लेकर क्या कह रहे हैं उनको सब लोगों को बढ़ाई देते हैं लेकिन आप जान रहे हैं कि बिहार में पूरी तरीके से खेल जो है चौपट कर दिए पडबाद हो चुका है हम लोग भी चाहते हैं कि बिहार का लोग जाए गोल्ड मेडल ओलंपिक्स में जीत करके आएं लेकिन बिहार में कोई ऐसी सरकार जो है खेल कूद को लेकर के गंभीर ही ने और कोई दूर द्रिष्टी ही ने उसमें तो हम लोग कही थे कि प्रदान मंत्री जी को अब अपना काम करना है बाकि हम लोगों ने अपना काम किया है सारी चीज़े जो है विस्तार से उनको बता दी गई है कि जाती जिन गन देना होगा तो क्या फायदे होंगे कास सेंसे को लेकर के लोगों की बातों को उन्होंने गंभीरता से सुना है और अब प्रधार मंति जी जी और सरकार को तैय करना है कि जाती जनगन्ना कराएं या ना कराएं कि अब बीजेपी के लोग तैग करें कि 40 सीट वाले को पीएं माटीरियल योगिता मानेंगे की नहीं मानेंगे मुख्यमंत्री जी तो ठके में मुख्यमंत्री हैं बिहार की क्या दुर्दशा की है उन्होंने आप दूसरी और तीसरी नंबर की पार्टी वो डिसाइड करें अब इलालो जी के सिहत में सुधार हो रहा है धीरे धीरे और अभी तो आप देखें हुए कि कल जर्मास्ट में भी था पामरी जो बहें रहती है उनके हां मनाया गया तो वहां भी वह गय थे अब को लागता है जल्द से जल्द आ जाएंगे कि कि यह तेसपी यादव जो साब तवर पएर बिहार के मझहपरपुर के सरत कुमार को बढ़ाए दे रहे हैं और साथी नितीज सरकार पर निसाना साथ रहें यह केह रहे हैं कि खेल को लेकर सीमी 30 कुमार बिल्कुल भी गंभीर नहीं है बिहार में खिलाडियों के लिए को महजूर नहीं है फिलाल अभीता के लिए इतना ही आप देखते रहें नूश फरनेशन